एक कलयुगी माता पिता अपने ही बच्चों की बोली लगाते हैं। कितने में लगाते हैं, इसकी भी जानकारी हम आपके समक्ष वो पहुंचाएंगे। लेकिन बड़ी ही ज़्यादा एक दुखद घटना है कि ऐसा कैसे कर सकते हैं कि माता पिता अपने ही बच्चों को कैसे बेच सकते हैं दूसरों के हवाले। लेकिन ये घटना सच है, मुंबई पुलिस ने इसके खिलाफ जो वो एफआईआर दर्ज की है। ये एक पहला केस होगा जहां पर एक कलयुगी माता पिता ने अपने ही बच्चों की बोली लगाई। कितने में लगाई, इसकी भी जानकारी हम आपके समक्ष वो पहुंचाएंगे। आपको बता दें कि जो लड़का है वो कम से कम अभी 2 साल का होगा और उसकी बोली लगाई जाती है माता पिता के द्वारा 60,000 की, और बच्ची अभी महज 2-3 महीने की होगी और उसकी भी बोली लगाई जाती है 14,000 की। ये एक ऐसे कपटी माता पिता है जो कि अपने ही बच्चों को बेचने चले हैं। जब इसकी जानकारी बच्चों की बुआ तक पहुंचती है तो वो इसके खिलाफ आवाज़ उठाती है और पुलिस में एफआईआर दर्ज करवाती है। पुलिस के द्वारा इन दोनों आरोपियों को जो गिरफ्तार तो कर लिया गया है। और आपको बता दें कि इन दो आरोपियों का नाम क्या है। पिता का नाम है शबीर खान और माता का नाम है सानिया खान। और ये ऐसे माता पिता हैं जो कि नशे का सामान खरीदने के लिए अपने ही बच्चों को बेच डालते हैं और इसके ऊपर बोलियां भी लगाते हैं अपने बच्चों को बेचने के लिए। ये एक ऐसी कपटी माता पिता हैं जो कि सबको, भगवान को भी ये मजबूर कर देते हैं कि कैसे ये कपटी लोग भेजे हैं भगवान ने इस दुनिया में, जो कि अपने बच्चों को ही नहीं छोड़ रहे। लेकिन देखने वाली बात ये है कि माता पिता के लिए जो बच्चे होते हैं, जो उनकी संतान होती है, वो कलेजे का टुकड़ा होती है। लेकिन ये ऐसे माँ बाप हैं जो अपने ही कलेजे को, टुकड़े को बेचने के लिए निकल जाते हैं और उसकी बोलियां लगाते हैं और अपने बच्चों को बेच देते हैं। फिलहाल पुलिस ने इस बच्ची को तो बचा लिया, लेकिन बच्चे का अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है, जो कि अभी 2 साल का है, जिसकी बोली लगाई जाती है 60,000 और बच्ची की बोली लगाई जाती है 14,000। अब सोचने वाली बात ये है कि जो नशा है वो इंसान को इस हद तक पागल बना चुका है कि इंसान की सोचने समझने की जो क्षमता है उसको भी ख़त्म कर दिया है इस नशे ने। और नशा लोगों को इस हद तक अपनी चपेट में लेते जा रहा है कि एक के बाद एक ऐसा मामला जो वो देखने को मिल रहा है। लेकिन मैंने अभी तक ऐसा पहला मामला देखा है जिसमें एक माता पिता ही अपने बच्चों की बोली लगाते हैं, और वो भी नशे के लिए। नशे के लिए एक इंसान इतना पागल हो चुका है कि उसको माँ का प्यार नहीं दिख रहा, पिता को अपने बच्चों की ममता नहीं दिख रही कि कैसे अपने कलेजे को, टुकड़े को किसी के द्वारा जो वो बेच दिया जाता है। शर्म आनी चाहिए ऐसे माता पिता को जो कि ऐसा काम करते हैं, एक नशे का सामान खरीदने के लिए अपने ही बच्चों को दूसरों के द्वारा जो वो बेच दिया जाता है। आप ऐसे कपटी और कलयुगी माता पिता के लिए क्या कहेंगे? इनके लिए जितना कुछ भी कहेंगे ना, इतना कम है। आप भी अपनी राय जो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर साझा कीजिएगा और इस जानकारी को शेयर कीजिएगा और लोगों को भी पता चले कि ऐसे भी इस दुनिया में कलयुगी माता पिता जो वो रह रहे हैं, जो कि नशे का सामान खरीदने के लिए अपने ही बच्चों को बेचते चले जा रहे हैं। आप भी अपनी राय जो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर साझा कीजिएगा और आगे की जानकारी के लिए बने रहिए Jammu Ladakh vision के साथ। धन्यवाद।